नमस्कार दोस्तों, let's study GS में आप सबका स्वागत है। दोस्तों हम लोग लुसेंट के साइंस का फिजिक्स देख रहे हैं, जिसमें हम लोगों ने दोस्तों दो लेक्चर ऑलरेडी देख चुके हैं। दोस्तों यदि आपने वो लेक्चर नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर उस वीडियो को देख ले। आइए दोस्तों आज हम लोग शुरू करते हैं तीसरे चैप्टर को, कार्य, ऊर्जा एवं शक्ति। दोस्तों वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकॉन बटन को जरूर दबा लें ताकि मेरे द्वारा डाली गई कोई भी वीडियो की सूचना आपको आसानी से मिलती रहे। आइए दोस्तों शुरू करते हैं कार्य, ऊर्जा और शक्ति। दोस्तों कार्य, कार्य की माप लगाए गए बल तथा बल की दिशा में वस्तु के विस्थापन के गुणनफल के बराबर होता है। यानी दोस्तों जब कोई वस्तु है, कोई वस्तु है और उस वस्तु पर जब हम फोर्स लगाते हैं और फोर्स लगाने के बाद उसमें जब डिस्प्लेसमेंट होता है यानी विस्थापन होता है, तो उस फोर्स इंटू विस्थापन, फोर्स यानी बल इंटू विस्थापन को क्या बोलते हैं, कार्य बोलते हैं। देख लेते हैं, कार्य की माप लगाए गए बल तथा बल की दिशा में वस्तु के विस्थापन के गुणनफल के बराबर होता है। कार्य दोस्तों एक अदिश राशि है जिसका एसआई मात्रक जूल होता है। यानी कार्य बराबर क्या होता है दोस्तों, बल गुणे विस्थापन यानी फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। दोस्तों यदि बल F तथा विस्थापन S के मध्य थीटा, थीटा कोण बनाता है तो वर्क बराबर हो जाता है force into S, S dot cos theta हो जाता है। अगला पॉइंट है ऊर्जा। ऊर्जा यानी एनर्जी। एनर्जी किसको बोलते हैं दोस्तों, तो किसी वस्तु की कार्य करने की क्षमता को उस वस्तु की ऊर्जा कहते हैं। ऊर्जा दोस्तों एक अदिश राशि है और इसका एसआई मात्रक जूल होता है। कार्य द्वारा प्राप्त ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा कहलाती है, जो कि दो प्रकार होते हैं। यानी दोस्तों कार्य के द्वारा जो ऊर्जा प्राप्त की जाती है उसको यांत्रिक ऊर्जा कहते हैं, और ये यांत्रिक ऊर्जा दो तरह की होती है, एक को कहते हैं गतिज ऊर्जा और दूसरे को कहते हैं स्थितिज ऊर्जा। गतिज ऊर्जा दोस्तों उसको कहते हैं जब, जब गति के कारण, जब किसी वस्तु में उसकी गति के कारण कार्य करने की जो क्षमता आ जाती है उसे उस वस्तु का गतिज ऊर्जा कहते हैं। यानी दोस्तों जो ऊर्जा गति के कारण होती है उसको कहते हैं गतिज ऊर्जा। गतिज ऊर्जा यदि m द्रव्यमान की वस्तु है, वस्तु है और भी वेग से चल रही है तो उसकी जो गतिज ऊर्जा होगी वो होगी हाफ एम we square. उसी तरह से दोस्तों स्थितिज ऊर्जा यानी पोटेंशियल एनर्जी, जब किसी वस्तु में विशेष अवस्था यानी स्टेट या स्थिति के कारण कार्य करने की जो क्षमता आ जाती है उसको स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। यानी दोस्तों जब किसी सर्टेन हाइट से, जब यह किसी सर्टेन हाइट से किसी वस्तु में कार्य करने की क्षमता आ जाती है तो उसको बोलते हैं स्थितिज ऊर्जा। जैसे बांध बनाकर इकट्ठा किए गए पानी की ऊर्जा, यानी दोस्तों जब ये बांध बांध बना दिया जाता है तो बांध बनाने के बाद से यहाँ पर पानी एक्यूमुलेट हो जाता है और इसका एक सर्टेन हाइट हो जाता है जिसमें एक ऊर्जा आ जाती है इस ऊंचाई के वजह से, जिसके वजह से जब नीचे गिरता है तो वो टरबाइन चलने लगता है और वहाँ से बिजली उत्पन्न होने लगती है। वही बात है कि जब किसी वस्तु में विशेष अवस्था यानी स्टेट या स्थिति के कारण कार्य करने की क्षमता आ जाती है तो उसे स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। जैसे बांध बनाकर इकट्ठा किए गए पानी को की ऊर्जा, घड़ी की चाबी में संचित ऊर्जा, तनी हुई स्प्रिंग या कमानी में की ऊर्जा, गुरुत्व बल की विरुद्ध संचित स्थितिज ऊर्जा का व्यंजक। दोस्तों पोटेंशियल एनर्जी यानी स्थितिज ऊर्जा बराबर होता है एम जी एच, यानी एम क्या है दोस्तों, द्रव्यमान है, जी गुरुत्वजनित त्वरण है और एच हाइट है। अगला है दोस्तों law of conservation of energy यानी ऊर्जा के संरक्षण का नियम। दोस्तों ऊर्जा ना तो उत्पन्न की जा सकती है और ना ही नष्ट की जा सकती है। ऊर्जा केवल एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित की जा सकती है। दोस्तों ऊर्जा ना तो क्रिएट किया जा सकता है, ना तो उसको उत्पन्न किया जा सकता है और ना ही उसको, ना ही तो वो ऊर्जा खत्म होती है, बल्कि वो अपना स्टेट चेंज कर लेती है। जैसे सपोज that अगर हम जो बिजली आती है बाहर से, जो कनेक्शन बिजली आती है उसमें स्विच हम दबाते हैं तो स्विच के वजह से उसमें करंट फ्लो होता है और वो उसमें बदल जाती है, तो वो करंट एनर्जी यानी इलेक्ट्रिकल एनर्जी किसमें बदल जाती है, लाइट एनर्जी में बदल जाती है। या फैन चलाते हैं तो वो किसमें बदल जाती है तो दोस्तों मैकेनिकल एनर्जी में बदल जाती है। तो वही ऊर्जा का दोस्तों, ऊर्जा का संरक्षण का नियम यही कहता है कि ऊर्जा ना तो उत्पन्न की जा सकती है और ना ही नष्ट की जा सकती है, बल्कि एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित होती है। जब भी ऊर्जा किसी रूप में लुप्त होती है तो ठीक उतनी ही ऊर्जा अन्य रूप में प्रकट हो जाती है। अतः विश्व की संपूर्ण ऊर्जा का परिमाण दोस्तों स्थित रहता है यानी कांस्टेंट रहता है और यह ऊर्जा का नियम कहलाता है। अब हम लोग देख लेते हैं दोस्तों ऊर्जा रूपांतर करने वाले कुछ उपकरण। उपकरण है दोस्तों डायनेमो। डायनेमो को दोस्तों यांत्रिक ऊर्जा, डायनेमो जो होता है वो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट कर देता है। मोमबत्ती, मोमबत्ती दोस्तों जब जलता है तो उससे रासायनिक ऊर्जा निकलती है और वो रासायनिक ऊर्जा जलने के बाद से वो प्रकाश ऊर्जा या ऊष्मा ऊर्जा में बदल जाती है। माइक्रोफोन, दोस्तों माइक्रोफोन में जब हम बोलते हैं तो ध्वनि ऊर्जा निकलती है, उसके बाद विद्युत ऊर्जा यानी वायर में कनेक्ट होकर निकलती है। इसके बाद दोस्तों लाउड स्पीकर, लाउड स्पीकर का वही है दोस्तों, विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा यानी माइक स्पीकर में जब हम लोग बोलते हैं तो उससे जो निकलती है वो विद्युत ऊर्जा निकलती है। इसके बाद जो स्पीकर्स होता है उससे ध्वनि ऊर्जा के रूप में बाहर निकलता है। अगला है सोलर ऊर्जा। सोलर ऊर्जा दोस्तों सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट कर देता है। ट्यूबलाइट विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में बदल देता है। विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदल देता है। विद्युत बल्ब दोस्तों विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा या ऊष्मा में बदल देता है। विद्युत सेल दोस्तों रासायनिक ऊर्जा या विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर देता है। अगला है दोस्तों सितार।
सितार दोस्तों यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदल देता है। अगला पॉइंट है दोस्तों संवेग या गतिज ऊर्जा में संबंध। दोस्तों काइनेटिक एनर्जी बराबर क्या होता है? हाफ एम वी स्क्वायर। क्या होता है? हाफ एम वी स्क्वायर। दोस्तों हम लोगों ने पढ़ा था कि संवेग होता है मास इनटू वेलोसिटी, यानी दोस्तों एम वी स्क्वायर यानी एम को हम एम वी को एम वी को पी रख दिए तो एक भी बच गया, फिर ऊपर एम से मल्टीप्लाई कर दिए और नीचे से तो फिर एक एम भी होगा, यानी P square by two M बन गया। अर्थात संवेग को, अर्थात दोस्तों संवेग को दुगना करने पर गतिज ऊर्जा चार गुनी हो जाती है। बार बार प्रश्न पूछे जाने वाला है कि जब संवेग को दुगना कर दिया जाता है तो गतिज ऊर्जा में क्या परिवर्तन होता है? तो दोस्तों गतिज ऊर्जा में चार गुनी परिवर्तन हो जाता है। आइए दोस्तों अब हम लोग अगला देख लेते हैं। अगला पॉइंट है शक्ति। शक्ति किसको बोलते हैं? पावर। पावर दोस्तों कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। यदि यदि किसी कर्ता द्वारा डब्लू वर्क टी समय में किया जाता है तो कर्ता की शक्ति डब्लू बाई टी यानी वर्क बटा में समय होगा। शक्ति का एसआई मात्रक दोस्तों वाट होता है, जिसे वैज्ञानिक जेम्स वाट के सम्मान में रखा गया। शक्ति बराबर क्या होता है दोस्तों? तो शक्ति बराबर होता है कार्य बटा में समय। कार्य का एसआई यूनिट होता है जूल, समय का होता है सेकेंड, यानी शक्ति का एसआई यूनिट क्या हो जाएगा दोस्तों? जूल पर सेकेंड, यानी या वाट भी बोलते हैं। दोस्तों इसको जब हम सीजीएस में बदलते हैं तो ten to the power seven erg per second हो जाता है, यानी वन किलो वाट बराबर दोस्तों एक हज़ार वाट होता है और एक वन मेगावाट बराबर होता है ten to the power six watt. अगला पॉइंट है कि शक्ति की एक और मात्रक अश्व शक्ति है। अश्व शक्ति को दोस्तों जेम्स वाट के द्वारा दिया गया था। वन अश्व शक्ति यानी वन हॉर्स पावर दोस्तों 746 वाट होता है या 550 एफ टी एल बी एस होता है, या 746 into ten to the power seven erg कर देंगे तो दोस्तों अर्ग हो जाता है, अर्ग में सी एस में हो जाएगा। और वन किलो वाट बराबर एक हज़ार बटा में सात सौ छियालीस यानी one point three four horse power निकल जाता है। अगला है वाट सेकेंड, एक वन वाट सेकेंड बराबर होता है दोस्तों one watt into one second, और वाट सेकेंड, वाट का क्या होता है जूल बटा में सेकेंड, और ऊपर में है दोस्तों सेकेंड, सेकेंड सेकेंड से कैंसिल हो गया तो वन वाट सेकेंड बराबर क्या हो जाएगा वन जूल। उसी तरह से वन वाट घंटा बराबर कर देंगे तो दोस्तों छत्तीस सौ जूल हो जाएगा। अगला पॉइंट है कि one kilo वा, one kilo, one kilo watt घंटा बराबर एक हज़ार घंटा वाट घंटा यानी three point six into ten to the power six joule हो जाता है। दोस्तों वाट, किलोवाट, मेगावाट तथा हॉर्स पावर शक्ति के मात्रक है, जबकि watt second, watt hour, kilo watt hour कार्य अथवा ऊर्जा के मात्रक है। दोस्तों आज हम लोग यहीं तक रहने देते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।